हेलो फ्रेंड्स, welcome back. चलिए हम poha भिगोते हैं सबसे पहले। तो यहाँ एक कटोरी मैंने poha ले लिया हुआ है। अब एक बड़ा कटोरा लेंगे या बड़ा बर्तन लेंगे, उसमें हम ये poha डालकर इसको पानी से फिल कर देंगे बिल्कुल। आप इसमें अच्छे से देखिए ध्यान से, तो इसी तरह से खिला खिला poha बनाने में अगर poha ठीक से भीगा होगा तभी poha आपका बन पाएगा। तो ये देखिए आपके सामने ही मैं कर रही हूँ, video को मैंने कट नहीं किया है, एडिट नहीं किया हुआ है। ये देखिए बस इसको हम ऐसे ही छन्नी से नहीं छानना है, हाथों से ही छान देंगे। जितना पानी निकाल सकते हैं उतना पानी निकाल देंगे। ये देखिए जो पानी कुछ बूंदे पानी बचा रहता है तो उसको रहने दीजिए, क्योंकि इसको फूलने के लिए भी पानी की ज़रूरत होगी। इसको दो मिनट के लिए साइड पे रख दिया था, दो से तीन मिनट के लिए। अब ये देखिए बिल्कुल ये मुलायम फूल गया है, एकदम खिला खिला हो गया है। तो ये poha तो भीकर हमारा बिल्कुल तैयार है। आप ले लिया है एक कढ़ाई या पैन, आप कुछ भी ले लीजिए। इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। अगर ज़्यादा बना रहे हैं तो ज़्यादा लीजिए, कम बना रहे हैं तो कम तेल लीजिए। वैसे पोहे में कम तेल ही अच्छा रहता है। अब सबसे पहले मूंगफली के दाने हम भून लेंगे। इनको अच्छे से भूनना ज़रूरी है, धीमी आंच पर, तेज़ आंच पर ना भूनें, अदरवाइज़ ये जल भी जाते हैं और अच्छे से ये अंदर तक नहीं भून पाते। अब इसको निकाल लेंगे जैसे ये फूल जाएगा, जैसे ये भून जाएंगे। मैं आज आपको बहुत आसान सी रेसिपी बताने वाली हूँ। और ये हमने डाल दिया यहाँ पर राई और प्याज को भी थोड़ा मोटा मोटा काट कर। आप इसमें कोई भी सब्जियाँ डाल सकते हैं सीजन वाली। मटर डाल दिया है, लेकिन फिर भी आपके पास अगर कोई सब्जी ना हो तो आप सिर्फ प्याज डालकर और मूंगफली के दाने डालकर भी बना सकते हैं। तो मटर थोड़ा सा गल चुका है। एक मिनट के लिए मीडियम और धीमी आंच पर यहीं पर हरी मिर्च डाल देंगे। लाल मिर्च का इस्तेमाल यहाँ नहीं करें, poha जब भी बनाएं तो लाल मिर्च पाउडर ना डालें। टमाटर मैंने आधा कटा हुआ लिया है यहाँ पर, उसमें जूस नहीं है, जूस निकाल दिया गया है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, हल्की सी हल्दी पाउडर डाल देंगे कलर के लिए। नमक आप हमेशा स्वाद के अनुसार ही डालें। अगर आपको सटीक अंदाज़ा नहीं है तो आप दो से तीन बार में टेस्ट कर कर के डालिए। अब इसको मैं ढककर पका दूंगी। अगर आपको लगे कि ये जल रहा है तो आप इसमें दो तीन चम्मच पानी डाल सकते हैं, दो तीन टीस्पून पानी इसमें डाल सकते हैं अच्छे से पकाने के लिए। ये देखिए अभी हमारा मसाला बिल्कुल बनकर तैयार है। अब मैं इसमें ये poha डाल दूँगी। तो सबसे बड़ी बात होती है फ्रेंड्स, poha खिला खिला होना चाहिए, ऑयल ज़्यादा ना लें आप, और मसाला पकाते वक्त पानी ना डालें, और सब्जियां ऐसी होनी चाहिए जो पानी ना छोड़ती हों। ये देखिए इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से और बिल्कुल खिला खिला poha हमारा बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगा। तो बनाना बहुत ही आसान होता है, लेकिन ये बहुत ही आसान रेसिपी है, आप इसको ज़रूर एक बार फॉलो करें। ये देखिए ये बनकर तैयार है, इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर एक प्लेट ले ली है मैंने।
इसको प्लेट में डाल लूँगी। मैं आपको बताती हूँ इसको अगर आप सर्व करने वाले हैं तो किस तरह से सर्व करें। एक अच्छी सी गोल प्लेट ले लीजिए या अपनी मनपसंद कोई भी प्लेटर ले लीजिए, उसमें इसको डालकर, और हरी धनिया भी मैंने काट कर रखी हुई है तो हरी धनिया भी डालें, poha में बहुत ही अच्छी लगती है। इस तरह से इसको फैलाते हुए जिससे थोड़ा ठंडा भी हो जाए, मूंगफली के दाने हम ऊपर से डाल देंगे तो दिखने में भी अच्छे लगेंगे और हरा धनिया भी हम ऊपर से छिड़क देंगे। आप चाहें तो नींबू वगैरह इसमें डाल सकते हैं अपनी पसंद के अनुसार, अदरवाइज़ ये बनकर बिल्कुल तैयार है। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमें बताएँ आपको कैसा लगा।